आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutions पाओ। Download now.
Question में दे रखा the minimum value of the function f x is equal to x cube minus eighteen x square plus ninety six x in zero से नाइन के इंटरवल में क्या होगा, इसका मिनिमम वैल्यू एफ एक्स का ये हमसे पूछा गया है। ओके, तो एफ एक्स हमें यहाँ पे दे रखा है, ये फंक्शन, ये हमारा एक एफ एक्स है, एक फंक्शन है, इसका मिनिमम वैल्यू पूछा है। अब देखो किसी भी फंक्शन का अगर मेरे को मिनिमम या मैक्सिमम वैल्यू निकालना होता है तो अपन करते हैं डिफ्रेंशिएट, ये हमें पता है, ठीक है। तो अपन यहाँ भी करेंगे डिफ्रेंशिएट। तो अगर मैं डिफ्रेंशिएट करूँ तो यहाँ पे क्या मिलेगा हमें, f dash x is equal to, अब देखो अगर x के पावर n का मेरे को डिफ्रेंशिएशन करना हो x के ही रिस्पेक्ट में, तो इसका डिफ्रेंशिएशन होता है n into x to the power n minus one, ये फॉर्मूला होता है हमारा, ठीक है। तो इस फॉर्मूला के अकॉर्डिंग अपन यहाँ पे इसका डिफ्रेंशिएशन निकालते हैं। तो x cube का डिफ्रेंशिएशन क्या हो जाएगा यहाँ पे, थ्री एक्स स्क्वायर माइनस यहाँ पे एटीन एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन क्या हो जाएगा, तो थर्टी सिक्स एक्स, ठीक है, और नाइन्टी सिक्स एक्स का नाइन्टी सिक्स हो जाएगा। ओके, अब देखो यहाँ पे अपन सबसे पहले क्रिटिकल पॉइंट पता करते हैं, यानी कि जहाँ पे एफ डैश एक्स की वैल्यू क्या होगी, जीरो के इक्वल होगी, तो ये अपन पता करते हैं। तो ये हमारा क्या आ जाएगा, three x square minus thirty six x plus ninety six is equal to zero. अगर मैं यहाँ से थ्री कॉमन ले लूँ तो हमें क्या मिलेगा, यहाँ से थ्री कॉमन लो तो x square minus twelve x plus three three जा नाइन और थ्री टू जा सिक्स, यानी कि thirty two is equal to zero, ऐसा कुछ मिलेगा। ओके, अब देखो इसको मैं लिख सकता हूँ, ये हो जाता है हमारा, तो इसको मैं लिखूंगा एक्स स्क्वायर को as it is minus twelve x को ऐसे स्प्लिट करते हैं अपन कि इसका सम माइनस ट्वेल्व एक्स ही रहे, लेकिन प्रोडक्ट हमारा फर्स्ट और लास्ट के मल्टीप्लीकेशन यानी कि थर्टी टू एक्स स्क्वायर के इक्वल आ जाए। तो इसको मैं लिखूंगा minus four x minus eight x plus thirty two is equal to zero, ठीक है। अब फर्स्ट टू से हमारा एक्स कॉमन आया तो एक्स माइनस फोर बचेगा, लास्ट टू से माइनस एट कॉमन आया तो यहाँ पे एक्स माइनस फोर बचेगा इज इक्वल टू जीरो, ठीक है। अब दोनों से हमारा क्या कॉमन आ रहा, तो एक्स माइनस फोर कॉमन आ रहा, तो अंदर एक्स माइनस एट बचेगा इज इक्वल टू जीरो, ठीक है। तो यहाँ से अपन देख सकते हैं एक तो एक्स का वैल्यू फोर हो और एक तो एक्स का वैल्यू एट हो, तो इन दोनों वैल्यू पे हमें क्रिटिकल पॉइंट मिल रहा है जहाँ पे एफ डैश एक्स की वैल्यू जीरो होगी। ओके, अब देखो हमें चाहिए था जीरो से नौ में मिनिमम वैल्यू, तो अपन क्रिटिकल पॉइंट और जीरो और नौ पे चेक करेंगे, ठीक है, एफ एक्स का वैल्यू कि कहाँ पे हमारा मिनिमम आ रहा, तो एफ एक्स हमारा क्या था, एफ एक्स था हमारा यहाँ पे three sorry x cube minus x cube minus eighteen x square plus ninety six x, ये था हमारा। और हमारा जो इंटरवल चेक करना था वो जीरो से नौ के बीच, ठीक है। और एक और दो हमारे यहाँ पे क्रिटिकल पॉइंट आए फोर और एट। सबसे पहले अपन चेक करेंगे जीरो और नौ पे, ठीक है। तो एफ जीरो का वैल्यू क्या आ जाएगा, जीरो रखूंगा तो जीरो आएगा, ठीक है। अगर मैं नाइन रखूंगा एक्स का वैल्यू ठीक है। अगर मैं नाइन रखूंगा तो ये नाइन का क्यूब, ये बन जाएगा नाइन का क्यूब माइनस एटीन, ठीक है, इंटू यहाँ पे हो जाएगा नाइन का square plus ninety six into nine, ठीक है। तो इसको सॉल्व करते हैं अपन, तो ये नाइन का क्यूब हमारा क्या आ जाएगा seven twenty nine minus eighteen into nine का, तो ये बन जाएगा fourteen fifty eight plus ninety six into, तो ये हमारा आ जाएगा एट सिक्सटी फोर, ठीक है। अब तीनों को ऐड कर, तो ये वैल्यू आ रही है हमारी वन थर्टी फाइव, तो एफ नाइन का वैल्यू है वन थर्टी फाइव, ठीक है। अब अपन चेक करते हैं क्रिटिकल पॉइंट यानी कि फोर और एट पे, तो अगर मैं एफ फोर का वैल्यू देखूँ तो ये ये तो हमारा एफ जीरो का वैल्यू था, ठीक है, और ये हमारा एफ नाइन का वैल्यू आया। एफ फोर का वैल्यू क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे अपन पुट करते हैं एफ एक्स में, तो फोर का क्यूब यानी कि यहाँ पे सिक्सटी फोर, ठीक है। अब देखो फिर हमारा एटीन इंटू फोर का स्क्वायर हो जाएगा, यानी कि यहाँ पे एटीन इंटू फोर का स्क्वायर डैट इज सिक्सटीन, ठीक है। फिर हमारा नाइन्टी सिक्स इंटू फोर हो जाएगा, यानी कि प्लस नाइन्टी सिक्स इंटू फोर, तो ये वैल्यू किसके इक्वल आएगी, ये वन सिक्सटी के इक्वल आएगी, ठीक है। तो ये हमारा क्या आ गया एफ ऑफ फोर की वैल्यू, तो एफ ऑफ फोर हमारा आ रहा वन सिक्सटी के अराउंड। अब फोर्थ यानी कि एफ एट का वैल्यू अपन चेक करते हैं, तो एफ एट का वैल्यू तो ये क्या हो जाएगा एट का क्यूब, ठीक है, एट का cube minus eighteen into eight का स्क्वायर, ऐसा कुछ बन जाएगा। और फिर लास्ट में क्या हो जाएगा नाइन्टी सिक्स इंटू एट, ठीक है, नाइन्टी सिक्स इंटू एट, ये ये वैल्यू बन जाएगी वन ट्वेंटी एट के इक्वल। तो एफ ऑफ एट की वैल्यू मिल चुकी है वन ट्वेंटी एट, ठीक है। तो हमने ये चार यानी कि दो क्रिटिकल पॉइंट और दो हमारे एंड पॉइंट थे, इन चारों पे वैल्यू निकाल लिया। अब हमें चाहिए था मिनिमम वैल्यू, तो मिनिमम वैल्यू हमें कहाँ मिलेगा, देखो मिनिमम वैल्यू इन सब में से मिनिमम कौन सा वैल्यू है हमारा, तो इन सब में से मिनिमम देखो one twenty eight, one sixty, one thirty five and zero, तो इन सब में से मिनिमम वैल्यू हमारा क्या है जीरो, ठीक है। और वो कहाँ पे आया है, तो एफ ऑफ जीरो यानी कि जीरो पे आया है, इसका मतलब जीरो पे हमारा मिनिमम वैल्यू है, और इसकी जो मिनिमम वैल्यू हो जाएगी इस फंक्शन की वो हमारी क्या बन जाएगी जीरो के इक्वल, ठीक है। तो जीरो इज our answer. हमसे पूछा गया था मिनिमम वैल्यू बताओ इस फंक्शन का, तो zero is our answer. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।